अपना लाइफ फुल सांप सीढ़ी का बोर्ड है। कभी अप तो कभी डाउन।
संजू मूवी का यह डायलॉग संजय दत्त के अलावा एक और बॉलीवुड एक्टर पर सूट करता है और वह है नन अनदर देन आपके हमारे सबके भाईजान यानी कि मेगा स्टार salman khan. अपने करियर के शुरुआत में ही मैंने प्यार किया और हम आपके हैं कौन जैसी ब्लॉकबस्टर मूवी देने के बावजूद भी salman khan की लाइफ में काफी अप्स एंड डाउन्स आए हैं। तो आज हम इस वीडियो में salman khan की लाइफ से जुड़ी 20 हिडन फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे, पर उससे पहले एक छोटा सा इंट्रोडक्शन। मेरा नाम है तनु और आप देख रहे हैं Social Flux. Number 1, salman khan is mega star of Bollywood, जिनके मिलियंस ऑफ फैंस हैं, लेकिन बहुत कम लोगों को उनका पूरा नाम पता है, जो है अब्दुल राशिद सलीम salman khan. नंबर 2, salman khan एक बहुत अच्छे एक्टर तो हैं ही, पर बहुत कम लोगों को पता है कि उन्होंने वीर और चंद्रमुखी जैसी मूवी के लिए राइटिंग भी की है and initially he wanted to be a writer. Number 3, most of the fans मैंने प्यार किया को salman khan की डेब्यू मूवी मानते हैं, बट salman khan की डेब्यू मूवी है बीवी हो तो ऐसी, जिसमें उन्होंने सपोर्टिंग रोल किया था। नंबर 4, salman khan हमेशा एक ब्रेसलेट पहने नजर आते हैं जो उनके फादर सलीम खान ने उन्हें 2002 में दिया था, जिसे सलमान अपना लकी चार्म मानते हैं। नंबर 5, salman khan की दूसरी मूवी मैंने प्यार किया एक ब्लॉकबस्टर मूवी थी जो 1989 की हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी भी थी, बट ब्लॉकबस्टर मूवी देने के बाद भी वो 6 मंथ तक जॉबलेस थे। नंबर 6, 1993 की बाजीगर मूवी एस आर के की आइकॉनिक मूवी में से एक है, जहां उनके रोल को फैंस ने बहुत पसंद किया था। पर क्या आपको पता है यह रोल इनिशियली salman khan को ऑफर की गई थी, जिसे उन्होंने रिजेक्ट कर दिया था। नंबर 7, salman khan को कंट्री में फिटनेस आइकन माना जाता है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता है उन्हें एक फेशियल नर्व डिसऑर्डर है which is known as suicidal disease. Number 8, 1999 की हम साथ साथ है सलमान की आइकॉनिक मूवी में से एक है, बट इसी मूवी के शूटिंग के दौरान सलमान और उनके को स्टार पर ब्लैक बक हंटिंग का एलिगेशन लगा था। नंबर 9, 2002 में सलमान फिर से एक कंट्रोवर्सी में फंसे थे, जहां इस बार उनके पे हिट एंड रन का केस लगा था। नंबर 10, 2002 में ही salman khan पर एक और एलिगेशन लगना स्टार्ट हो चुका था वुमेन हैरेसमेंट का। नंबर 11, हर एक्टर के करियर में डाउनफॉल आता है, ऐसा ही डाउनफॉल salman khan का 2006 में आया था, जहां back to back salman khan की मूवी फ्लॉप हो रही थी और यह स्ट्रीक 2008 तक कंटिन्यू रहा, जिस टाइम पीरियड में उनकी कोई भी मूवी बॉक्स ऑफिस पर कमाल नहीं कर पाई। नंबर 12, 2009 में salman khan ने अपने फ्लॉप्स के स्ट्रिक्स को आखिरकार तोड़ दिया अपने वांटेड मूवी से, जिसे ऑडियंस ने बहुत पसंद किया था। नंबर 13, सलमान बॉलीवुड के इकलौते स्टार हैं जिनकी बैक टू बैक 3 मूवीज ने 200 करोड़ प्लस की कमाई की है और 9 बैक टू बैक मूवीज ने 100 करोड़ प्लस की कमाई की है।
नो डाउट सलमान को king of the box office कहा जाता है, जिनकी फ्लॉप मूवीज भी 100 करोड़ की कलेक्शन करती हैं। नंबर 14 आपको यह जानकर हैरानी होगी कि salman khan के खिलाफ कई सारे फतवे भी जारी किए गए हैं महज गणेश चतुर्थी सेलिब्रेट करने के लिए। Number 15 salman khan is a biryani lover. बहुत कम लोगों को पता है कि he owns a restaurant in Delhi जिसका नाम नॉच एक्सपीरियंस है, जो सिर्फ बिरयानी सर्व करता है। नंबर 16 salman khan एक अच्छे एक्टर होने के साथ ही एक अच्छे पेंटर भी हैं। यहाँ तक अपनी मूवी जय हो का पोस्टर उन्होंने खुद पेंट किया है। नंबर 17 पीपल मैगजीन ने salman khan को one of the most handsome man in the world की लिस्ट में शामिल किया था। नंबर 18 2015 में एक लीडिंग मैगजीन ने salman khan को most attractive man in the India कहा था। नंबर 19 salman khan अपने फिलेंथ्रॉपी के लिए भी काफ़ी फेमस है, जहां उनकी बीइंग ह्यूमन फाउंडेशन गरीब और बीमार बच्चों की मदद करती है। salman khan ने अपनी मूवी बजरंगी भाईजान की प्रॉफिट भी इंडियन फार्मर्स को डेडिकेट की थी। नंबर 20 salman khan ने बॉलीवुड में डेब्यू करने से पहले प्रोफेशनल जैज डांस की भी ट्रेनिंग ली थी।